हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Fk guru channel. दोस्तों, वीडियो बहुत दिन से नहीं आ रहा था, बहुत दिन क्या लगभग सात आठ दिन हो चुका है, क्योंकि कुछ चैनल पे कुछ प्रॉब्लम आया हुआ है, इसलिए वीडियो उतना नहीं अभी सही से बन पा रहा है, मगर जल्द बनना चालू हो जाएगा। क्योंकि जो एडसन होता है जिसमें पैसा या जो भी आता है उसमें कुछ थोड़ा फॉल्ट आ गया है, उसको सही किया जा रहा है अभी, तो जल्द ही सही हो जाएगा। तो वीडियो कंटिन्यू हर दो दिन पे वीडियो आना चालू हो जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों जो भी ठंडी का मौसम आ चुका है और लगभग <coughs> ठंडा चालू हो चुका है, आहिस्ता आहिस्ता जो है आप ठंडा बढ़ने लगेगा, तो आप लोगों को क्या क्या तैयारी करना है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और क्या क्या करना है, क्योंकि दिसंबर में बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है, दिसंबर जनवरी फरवरी में, तो इसलिए आप लोग को जो कि अभी अक्टूबर हो चुका है, अक्टूबर में आपको तैयारी करना चालू कर देना है। जैसे अगर मान लीजिए आपका सेट जो है, जो आपको बोलते हैं पतरा, पतरा का जो होता है ना, पतरा का सेट हो या फिर आपको जो करकर फरकर जो भी चीज़ का भी बनाए हुए हैं, तो उसके ऊपर कम से कम पुआल उआल बढ़िया से रखना पड़ेगा, क्योंकि जो भी कुहासा या शबनम गिरता है उसके ऊपर कंटिन्यू गिरता है, उसके बाद से क्या होता है कि उससे रिस कर यानी कि उसके अंदर फिर गिरता है फार्म के अंदर, क्योंकि कुहासा जो होता है बहुत मोटा होता है, इस कारण से जो शबनम होता है बहुत मोटा होता है, या ओस समझिए, जो भी नाम से आप समझते होंगे, तो वो गिरता है और क्या होगा कि वो फार्म के नीचे गिरेगा, तो आपको बकरी खस्सी को दिक्कत होता है बैठने में, सोने में, उठने में। फर्स्ट सेकेंड दोस्तों, पूरा तरह से कवर करने की तैयारी कर लीजिए कि बढ़िया से उसको कवर करना है कि कहीं से हवा ना निकले, कुछ भी ना लगे, अंदर हवा ना जाए ना बाहर आए। तो ये तैयारी आपको करना है बढ़िया से, तिरपाल उरपाल जो भी लगता है आप उसका तैयारी कर सकते हैं। दूसरा है दोस्तों कि आपको कोशिश करना है कि जो लकड़ा का कुछ हो, टेबल वेबल जो भी चौका चौकी चौकी होता है ना, या फिर लकड़ी का पायलट वायलेट, उसके ऊपर बैठे, क्योंकि डायरेक्ट ज़मीन के नीचे ना बैठाएं, क्योंकि उससे क्या है कि ज़मीन से भी नीचे से जो ठंडा लगता है, तो उस कारण से भी आपकी बकरी जो बीमार हो जाती है। तो इससे भी बचाना आपको तीन चीज़, या फिर बोरा वोरा में पुआल भर कर उसके ऊपर आप बैठाए, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, क्योंकि डायरेक्ट ज़मीन पर नहीं बैठा सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना दोस्तों कि अगर आप मान लीजिए जब ज़्यादा ठंड पड़ने लगे तो बकरी या खस्सी जो भी है उसको आपको ज़्यादा बाहर निकालना नहीं है। कोशिश करना है कि जब सूरज निकले, धूप निकले, अच्छा मौसम थोड़ा सा हो जाए, उस टाइम में आप चराने अगर ले जाते हो तो चराने ले जाइएगा दस बजे ग्यारह बजे के बाद से, फिर चार से पाँच बजे के अंदर आप उसको अंदर कर लीजिएगा। मगर देखिएगा कि ज़्यादा शबनम नहीं गिर रहा हो या कुहासा ज़्यादा ना हो और ज़्यादा ठंड नहीं पहुँचे, यानी ठंड ना गिरता हो, तो इस हिसाब से आप निकालिएगा। बाकी जो ठंड का जो वैक्सीन है वो भी आप लगवा लीजिएगा अपने डॉक्टर से सलाह लेकर। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है, इतना कम से कम इतना ध्यान देना है। खाने पीने का ज़्यादा ठंड चीज़ नहीं खिलाना है, जो गर्म चीज़ होता है वही आपको बकरी को खिलाना है।
तो ठंड चीज़ जो आइटम होता है, जो उससे बकरी को ठंड लगता है, होता है ना, जैसे हम लोग सेब खा, जो अंदर का ये है कि ठंड होता है ऑरेंज, तो इस तरह से ऐसा कुछ बहुत सा आता है पत्ती या घास या फिर से दाना, तो ऐसा ना खिलाएँ कि जिससे ठंड ही लगे बकरी खस्सी को। तो गर्म वाला आइटम उसको खिलाइएगा, जो दवा है दवा खिलाइएगा। तो ये चीज़ चार पांच चीज़ पे ज़्यादा ध्यान देना है आपको, क्योंकि सर्दी उर्दी बहुत ज़्यादा होता है और उससे क्या होता है, सर्दी खांसी जब होगा तो बकरी को मरने का भी चांस होता है, क्योंकि आगे उससे बीमारी बढ़ता है तो फिर मरता है। ज़्यादा करके खस्सी बकरी को क्या होता है कि वो आपको नाक से पानी ज़्यादा आता है। तो ये चीज़ सब आपको ध्यान देखना देना है। और भी जो भी गर्म आइटम हो उस चीज़ को खस्सी को बकरी को खिलाइएगा, क्योंकि थोड़ा थोड़ा बीच में कभी तेल पिलाया जाता है, सरसों तेल, या माथा पे सरसों तेल लगा दिया जाता है। उससे क्या होता है, जो खस्सी बकरी का बॉडी है थोड़ा गर्म रहेगा। तो इस चीज़ को बचाना आपको दो महीना तीन महीना खास करके ध्यान देना है, दिसंबर जनवरी फरवरी तक। अगर इतना दिन आप ध्यान दे रहे हैं तो फिर आपका बकरी जो खस्सी है फिर दिक्कत नहीं होगा। थोड़ा सा ये है दोस्तों कि इसमें ग्रोथ कम होता है ठंडी के मौसम में, मगर जैसे फरवरी ख़त्म होगा फिर मार्च से ग्रोथ होना चालू हो जाएगा। जैसे गर्म पड़ना चालू होगा, गर्मी आना चालू होगा, उससे वो लोग का ग्रोथ होना फिर चालू हो जाएगा। इससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मगर ये चीज़ को ध्यान देना है कि हवा लोगों को डायरेक्ट ना लगे नाक में, या फिर बॉडी पे नीचे ना बैठें, या फिर कहीं से भी ऊपर से पानी ना गिरे, बैठने का पूरा सुविधा हो, लाइट उइट का वेपर ऊपर का भी अंदर इंतजाम कीजिएगा, क्योंकि अंदर गर्मी बनाए रखे। या तो फिर एक भूसा का जो बनता है ब्रूडर, वो भी आप यूज कर सकते हैं, जो उसमें आग जलाया जाता है, या नहीं तो फिर आप हीटर ले लीजिए। हीटर वो होना चाहिए, एक तेल वाला हीटर आता है दोस्तों, लगभग सात हज़ार आठ हज़ार रुपया पड़ेगा एक हीटर का। तो जिस जिस हिसाब से आपका फार्म है उस हिसाब से ले सकते हैं। अगर बीस बाई बीस का है तो एक हीटर चलेगा, उससे बड़ा है तो आपको दो लगाना पड़ेगा कि थोड़ा टेम्परेचर बनाए रखे, उसके अंदर कोई दिक्कत ना हो आपके बकरी या खस्सी को। वो क्या उससे क्या है कि उसे लाइट भी नहीं मारेगा और उससे क्या है दिक्कत भी नहीं होगा होगा उससे ना आग लगने के चांस रहता है। और जो हवा वाला आता है वो थोड़ा सा डेंजर है। तो इस चीज़ को आप वो हीटर लीजिए, मैं हीटर का फ़ोटो लगा दूँगा इसमें वीडियो में, आप देख लो।